Hello everyone, welcome to Vidyashri Academy. I hope you are doing well. हम डिस्कस कर रहे थे घटना चक्र के प्रीवियस ईयर के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू। उसी सीरीज़ में ये पार्ट थ्री है जिसके अंतर्गत हम Vedic kal डिस्कस करने वाले हैं। इससे रिलेटेड क्या-क्या क्वेश्चन कौन-कौन से एग्जाम में कब कब पूछे गए हैं और आगे आने की उनकी कितनी पॉसिबिलिटीज़ है वो सब आज हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए विदाउट टाइम वेस्ट करें स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। आर्य शब्द इंगित करता है। आर्य शब्द क्या इंगित करता है? तो ये श्रेष्ठ वंश को इंगित करता है। क्लासिकी संस्कृति में आर्य शब्द का क्या अर्थ होता है? आर्य शब्द का अर्थ होता है एक उत्तम व्यक्ति। इसलिए आपने यदि रामायण देखी होगी तो उसमें वो अपने पुत्र को दशरथ जी बुलाते हैं हे आर्य, या सीता जी भी कभी-कभी आर्य बोलती हैं राम जी को। I hope आपने नोटिस किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो इससे इजी क्वेश्चन I think से नहीं हो सकता, बट ये कितना महत्वपूर्ण है देख, देख सकते हैं आप कितने एग्जाम में पूछा गया है। तो सबसे पुराना वेद कौन सा है? वो कौन सा है? ऋग्वेद है। आपको चारों वेदों के नाम कमेंट बॉक्स में लिखकर बताने हैं। ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। आपको आंसर यही मिल गया। त्रयी, त्रयी के नाम से किसे जाना जाता है? तो तीनों वेदों को त्रयी के नाम से जाना जाता है। किस वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द का सब सर्वप्रथम नामोल्लेख मिलता है? तो वर्ण शब्द का उल्लेख मिलता है ऋग्वेद में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ण, वर्ण व्यवस्था में संबंधित पुरुष सूक्त मूलतः पाया जाता है। तो पुरुष सूक्त मूलतः कहाँ पाया जाता है? तो वो ऋग्वेद में पाया जाता है। फिर यहाँ पर बताया गया है आपको सुमेलित करना है कि कौन सा वेद किससे रिलेटेड है। तो अथर्ववेद में औषधि से रिलेटेड है, ऋग्वेद में ईश्वर की महिमा के बारे में बताया गया है, यजुर्वेद में कर्मकांड के बारे में बताया गया है और सामवेद में संगीत के बारे में बताया गया है। ये बिल्कुल आपको बिल्कुल रट लेना है क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे ही जाएँगे। तो चार वेद में क्या-क्या क्वेश्चन है? सबसे पहले तो क्वेश्चन यही आता है कि सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद है। फिर इसमें कुल कितने सूक्त हैं? तो इसमें दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं और दस हज़ार पाँच सौ बावन ऋचाएँ या मंत्र या श्लोक हैं। बस इतना याद रखना है आपको। और जो सामवेद है वो संगीत से रिलेटेड है, जिसको उद्गाता कहा जाता है। जो गाते हैं, जो पुरोहित होते हैं, उसको गाता कहा जाता है। फिर चार वेदों में किस वेद में जादुई माया के बारे में, वशीकरण वगैरह के बारे में पता चलता है? तो वो अथर्ववेद में पता चलता है। ऋग्वेद में कितनी ऋचाएं हैं? तो इसमें ऋचाएं पूछा गया है, बट हमने क्या पढ़ा था, दस सौ अट्ठाईस। फिर ऋग्वेद है, ऋग्वेद क्या है? तो स्रोतों का संकलन है। फिर यहाँ पर बताया गया है कि सुमेलित करना है, तो ऋग्वेद में ऐतरेय, सामवेद में पंचविश, अथर्ववेद में गोपथ और यजुर्वेद में शतपथ का वर्णन मिलता है।
जो जो उससे संबंधित ब्राह्मण है उनके ये नाम दिए गए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ ऋग्वेद से संबंधित है? तो ऋग्वेद में ऐतरेय होगा इसका आंसर। ऐतरेय ब्राह्मण ऋग्वेद से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोपथ ब्राह्मण किससे रिलेटेड है? तो गोपथ ब्राह्मण जो है वो अथर्ववेद से रिलेटेड हैं। ऋग्वेद का कौन सा मंडल सोम को समर्पित है? तो ऋग्वेद का जो नौवां मंडल है वो सोम को समर्पित है। इसको आप कैसे याद कर सकते हैं कि कई लोग सोम रस को क्या बोलते हैं, शराब को या जो इस तरीके के लिक्विड होते हैं उसको सोमरस भी बोलते हैं। तो अगर आपको कोई ऑफर करेगा सोमरस का तो आप क्या क्या कहोगे? नो नो। ऐसे आप याद कर लीजिए कि नौवें मंडल में क्या है, सोमरस का वर्णन मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऋग्वेद संहिता का नौवां मंडल पूर्णता किसको समर्पित है? तो ऋग्वेद का जो नौवां मंडल है वो किससे रिलेटेड है? हमने अभी याद किया है सोम और उसके पेय नामांकित देवता से। यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता किसमें चलता है? तो यजुर्वेद में य, यज, यज्ञ। ऐसे आप याद कर लीजिए कि यजुर्वेद में यज्ञ संबंधी विधानों का पता चलता है। निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो सामवेद का संकलन जो है वो ऋग्वेद पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की किस स्थल की खुदाई से लोह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? तो वो अंतर अंतरजी खेड़ा से मिले हुए हैं। फिर उपनिषद पुस्तकें हैं, तो उपनिषद पुस्तकें किस पर स्थित, किस पर आधारित हैं? दर्शन पर आधारित हैं। उपनिषदों का मुख्य विषय क्या है? तो वो दर्शन है। निम्नलिखित में से किस एक वैदिक साहित्य में मोक्ष की चर्चा मिलती है? आंसर होगा उपनिषद से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आध्यात्मिक ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संबंध किस उपनिषद से प्राप्त हुआ था? आंसर होगा कठोपनिषद से। आप देख सकते हैं कितना महत्वपूर्ण प्रश्न है, इतने सारे एग्जामों में पूछा गया है। नचिकेता आख्यान का उल्लेख मिलता है, अभी हमने याद किया था कठोपन कठोपनिषद से मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैदिक नदी अस्कनी की पहचान निम्नलिखित नदियों में से किसके साथ की जाती है? तो अस्कनी की पहचान चिनाब नदी से की गई है। फिर ऋग्वेद में नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है, तो ये कुभ्रा और क्रुम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैदिक नदी कुभा का स्थान कहाँ निर्धारित हुआ है? तो अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान में हुआ है। कुभा कहाँ मिलता है? तो ये आधुनिक नाम है काबुल का। पुरुषनी किसका नाम है? रावी का। सदानीरा नाम है गंडक का और सतुद्री और सुतुद्री ये नाम है सतलज का। तो ये पुराने वैदिक नदियों के नाम क्या थे और वर्तमान में उनको किस नामों से जाना जाता है, ये आपको याद करना पड़ेगा।
फिर कौन सी प्रथा चतुष्टय वेदोत्तर काल में प्रचलित थी? तो यहाँ पर आंसर होगा ए और सी। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ब्रह्मचर्य, गृहस्थाश्रम, वानप्रस्थाश्रम और संन्यास, ये चारों आश्रम हैं। ये प्रथाएँ वेदोत्तर काल में प्रचलित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी वह ब्रह्मवादिनी थी जिसने कुछ वेदों मंत्रों की रचना की थी? तो वो थी लोपामुद्रा। लोपामुद्रा आपको MPPSC में थ्री मार्कर में भी पूछा जा सकता है। ये जो वैदिक काल में महत्वपूर्ण स्त्रियां थीं उनके नाम आपको याद रखना है या उन्हें विदुषी भी बोल सकते हैं। वैदिक शास्त्र, वैदिक साहित्य में कई ऐसी विदुषियों का उल्लेख मिलता है जिन्हें वेद मंत्रों की रचना का ज्ञान था, जैसे अपाला, घोषा, विश्वावारा, लोपामुद्रा। तो आपको थोड़ा-थोड़ा इनके बारे में एक एक दो दो फैक्ट पता होने चाहिए। लोपामुद्रा अगस्त्य ऋषि की पत्नी थी। ऋग्वैदिक काल में निष्क शब्द का उपयोग एक आभूषण के लिए होता था, किंतु परवर्ती काल में उसका उपयोग किसके लिए होने लगा? पहले निष्क शब्द आभूषण के लिए होता था और बाद में इसका नाम निष्क जो है वो सिक्कों के लिए यूज होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऋग्वैदिक काल में निष्क अभी हमने याद किया था कि ये किस किस अंग का आभूषण था, तो आभूषण के लिए यूज होता था और ये गले का आभूषण था। कुछ टाइम के बाद इसका यूज कहाँ पर किया जाने लगा? सिक्के के रूप में किया जाने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन काल में निशाका जाने जाते थे, तो निशाका स्वर्ण आभूषण जो रहते थे उनको निशाका के नाम से जाना जाता था। बोगज कोई महत्वपूर्ण है क्योंकि बोगज कोई में अभिलेखों में, बोगज कोई से जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं वहाँ से वैदिक देवी और देवताओं के नामों का उल्लेख पता चलता है, जैसे इंद्र, वरुण, मित्र, इन सब का पता चलता है। निम्नलिखित अभिलेख में से कौन सा अभिलेख ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना देता है? तो वो है बोगज कोई अभिलेख। ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चौदहवीं सदी ईसा पूर्व का एक अभिलेख जिसमें वैदिक देवताओं का वर्णन है कहाँ से प्राप्त हुआ है? बोगजकोई से प्राप्त हुआ है। निम्नलिखित में से किसने आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा था? तो वो बाल गंगाधर तिलक जी ने लिखा था। किस ग्रंथ में पुरुष मेध का उल्लेख हुआ है? वह है, ये महत्वपूर्ण नहीं है क्वेश्चन। शतपथ ब्राह्मण में उल्लेखित राजा विदेह माधव का संबंध संबंधित ऋषि थे, कौन से ऋषि थे? ऋषि गौतम राहुगण। फिर उत्तर वैदिक काल में किनको आर्य संस्कृति का धुर समझा जाता था? तो यहाँ पर आंसर होगा कुरु को और पंचाल को। गोत्र शब्द का उपयोग सबसे पहले कहाँ हुआ? तो ऋग्वेद में हुआ था। पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुखता कौन सा था? तो वो था प्रकृति पूजा और यज्ञ। ऋग्वैदिक काल में जनता निम्नलिखित में से किस पर विश्वास करती थी? तो बलि और कर्मकांड पर। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर हुआ था? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पुरुषनु नदी के तट पर हुआ था। ऋग्वेद में उल्लेखित यव शब्द किस कृषि उत्पाद से रिलेटेड है? तो ये जौ से रिलेटेड है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऋग्वैदिक पणि किस वर्ग के नागरिक थे? तो वो व्यापारी थे। ऋग्वैदिक काल में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली कौन सी थी? तो वो थी वंश परंपरागत राजतंत्र। आयुर्वेद अर्थात जीवन का विज्ञान का उल्लेख सबसे पहले कहाँ पर मिलता है? तो अथर्ववेद में मिलता है। ऋग्वैदिक धर्म कैसा था? तो ऋग्वैदिक धर्म बहुल देववादी था। सर्वाधिक ऋग्वैदिक सूक्त किसको समर्पित किए गए हैं? तो वो इंद्र को समर्पित किए गए हैं। यही क्वेश्चन दो तीन बार पूछा गया है। और ऋग्वेद में सर्वाधिक संख्या में मंत्र किससे संबंधित हैं? तो वो अग्नि से संबंधित हैं। 800 से 600 ईसा पूर्व का काल किस युग से जुड़ा हुआ था? तो वो ब्राह्मण युग से जुड़ा हुआ था। गायत्री मंत्र का किस पुस्तक में उल्लेख मिलता है? तो वो ऋग्वेद में मिलता है। गायत्री मंत्र के नाम से प्रसिद्ध मंत्र सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है? तो वो ऋग्वेद में मिलता है। गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, विश्वामित्र के द्वारा इसकी रचना की गई थी। सर्ग, प्रतिसर्ग, वंश, मवंतर और वंशानुचरित संकेतक हैं किसके? पुराणों के। ये कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे जो कि ऋग्वैदिक काल से रिलेटेड थे। कुछ क्वेश्चन और बचे हुए हैं, देखते हैं। सत्यमेव जयते शब्द का उल्लेख कहाँ पर मिलता है? तो ये मुंडकोपनिषद से मिलता है। वही क्वेश्चन दो तीन बार पूछा गया है। तम सोमा ज्योतिर्गमे कथिन मूलता कहाँ से लिया गया है? तो ये उपनिषद से लिया गया है। तम सोमा ज्योतिर्गमे का अर्थ क्या होता है? अंधकार से प्रकाश की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऋग्वेद की मूल लिपि कौन सी थी? तो वो थी ब्राह्मी लिपि। वैदिक कर्मकांड में होता होता का संबंध है किससे है? तो वो ऋग्वेद से है। अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है। अवेस्ता किस क्षेत्र से रिलेटेड था? तो ये ईरान से रिलेटेड था। वैदिक काल में किस जानवर को अघन्य माना जाता था? मतलब ना मारने योग्य, तो वो थी गाय। ऋग्वेद में अघन्या का शब्द किसके लिए किया गया? गाय के लिए किया गया है। वही क्वेश्चन पूछा गया है, तीन चार बार रिपीट किया गया है उस क्वेश्चन को। संस्कारों की कुल संख्या, तो ये तो आपको पता ही होगा कि संस्कार सोलह होते हैं। जीविकोपार्जन हेतु वेद वेदांग पढ़ाने वाला अध्यापक क्या कहलाते थे? तो वो उपाध्याय कहलाते थे। तो ये कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे जो कि वैदिक काल से रिलेटेड थे। इसके बाद हम बौद्ध धर्म से रिलेटेड क्वेश्चन पढ़ेंगे, उसके बाद जैन धर्म से रिलेटेड क्वेश्चन पढ़ेंगे। इसी तरीके से हम पूरी हिस्ट्री, चाहे हम मेडिवल की बात करते हों, एंशिएंट की बात करते हों या मॉडर्न की बात करते हों, सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस किए जाएंगे जो आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे। Thank you so much. अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लग रही है तो आप अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much. पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।